Hello friends, welcome to Sarthi little garden. और कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों, आज का मेरा वीडियो है विंटर फ्लावरिंग प्लांट acroclinium, जिसे हम Paper Daisy, पेपर फ्लावर भी कहते हैं। इसके शीड के ऊपर है आज का वीडियो कि इसके शीड हम कैसे सेव करें अपने विंटर गार्डन के लिए, नेक्स्ट ईयर के लिए। तो दोस्तों, इसे मैंने खुद ही शीड से लगाया है मेरी गार्डन में। हर एक पौधा, हर एक जो भी प्लांट आप देखते हैं उसे मैंने खुद ही कटिंग से, शीड से ग्रो किया है। आप शीड कहीं से भी ले आइए और शीड से उगाना बहुत आसान है acroclinium को, जिसे हम Paper Daisy भी कहते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, इसके पेपर फ्लावर होते हैं, यानी कि पेपर जैसे इसके फूल होते हैं। तो इनका जो टेक्सचर है वो आ, कुछ इस तरीके का होता है, छूने पर एकदम पेपर जैसी एकदम क्रंची सी आवाज़ आती है। तो इसके शीड आपको कैसे कलेक्ट करने हैं, आज वीडियो इस पर ही है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये इस तरीके का इसका मैंने दो फ्लावर ले लिए हैं, दो कलर के मेरे पास है, पिंक और वाइट। तो ये मैं पिंक का पहले आपको निकाल के दिखा रही हूँ, दोनों में ही शीड सेम ही होते हैं। तो ये देखिए, ये मैं इसे तोड़ रही हूँ। तो इसके जो शीड होते हैं दोस्तों, ऐसा लगता है रोएँ जैसे, रुई जैसी लगती है, थोड़ी एक रेशा टाइप का होता है बाहर से शीड के, और उसके अंदर शीड होते हैं। तो इस तरीके के ये जो रेशे वाले जो पोर्शन है, ये पीला वाला नहीं बल्कि जो पीले वाले के नीचे जो वाइट वाइट सा है, सफ़ेद सफ़ेद एकदम फेदर जैसा, तो ये ही इसके शीड होते हैं। तो थोड़ा नज़दीक से आपको दिखाने की कोशिश करती हूँ। तो ये देखिए, ये अगर आप देख पा रहे हैं तो, तो ये वाइट वाले में मैं आपको इसमें भी दिखाती हूँ। तो ये दोस्तों शीट बन चुके हैं। आप इनके इस तरह से फूल तोड़ के भी इन्हें डायरेक्ट पॉलीथीन में रख लीजिए और उसे धूप में रखिए, तेज़ धूप में, तो वो आ, कुछ ही दिनों में ढंग से सूख कर अपने आप ही तैयार हो जाएंगे। और जब ग्रो करते हैं तभी आप इनके पोट्स को तोड़िए। मैं तो ऐसा ही करती हूँ। तो ये देखिए, ये क्लियर दिख रहे हैं शीड, ये वाइट वाले। तो दोस्तों, ये तरीका है acroclinium के शीड को कलेक्ट करने का। तो ये इसका पौधा है, ये मैंने ये इस तरीके से लगाया हुआ है। इसके एक पौधे में ही ढेरों शीड हो जाते हैं। तो होप करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो दोस्तों, ये देखिए डाइंथियस में कितने सारे फ्लावरिंग हो रहे हैं और इन सब फूलों के खिलने का बस एक ही राज़ है कि इन्हें मैंने खाद पानी खूब अच्छे से दिया है। और आप भी अपने गार्डन में इस तरीके के खाद को दीजिए, मस्टर्ड केक और काउडंग कंपोस्ट का। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।